हेलो एवरीवन, हम डिस्कस कर रहे हैं DSSSB TGT NATURAL SCIENCE की प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज़, जिसमें आज हम मेल कैंडिडेट्स का शिफ्ट नंबर वन का Physics पार्ट करने वाले हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। एंड इससे पहले हमने फीमेल कैंडिडेट्स के तीनों पेपर सॉल्व कर दिया, Chemistry as well as Physics। And male candidates का अब हम Physics पोर्शन शुरू करेंगे। सो स्टे ट्यून्ड। इस पेपर के अंदर ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन हैं Physics के एंड, अ, वो हम बारी बारी से सॉल्व करेंगे। आप वीडियो को पूरा देखिएगा क्योंकि हो सकता है कि कुछ क्वेश्चंस तो ऐसे हों जो आपको मतलब सेम ही देखने को मिल जाएं जब हम पेपर देने जाएंगे, राइट। एंड एक और बात, आप कुछ क्वेश्चन इसमें ऐसे हैं जो बिल्कुल डिफरेंट फॉर्मूला है जो फीमेल कैंडिडेट्स के पेपर में नहीं था, तो हम वो भी करेंगे, ओके। एंड कुछ अलग तरीके से करेंगे इजी अप्रोच के साथ। तो स्टार्ट करते हैं। यहाँ से आपका Physics शुरू है। फर्स्ट क्वेश्चन हम कर चुके हैं Chemistry में, तो हम Physics करेंगे। अब आप इसको पढ़ लीजिए क्वेश्चन को, यहाँ पे मैं साथ साथ आपको समझाते चलूँगी क्वेश्चन में क्या कहा गया है। A man claps his hand in front of a wall. क्या कहा है कि हमारे पास यहाँ पे कोई वॉल है। ये सेम क्वेश्चन फिज-, अ, Physics के पेपर में था, शिफ्ट नंबर टू के टीजीटी वाले पेपर में। ये वॉल है, यहाँ पे कोई आदमी खड़ा है और जो क्या कर रहा है, क्लैप कर रहा है अपने हाथों को। जब उसने क्लैप किया, आदमी ने क्लैप किया, तो उसको अपनी जो आवाज़ थी, क्लैप की आवाज़, वो वन पॉइंट सिक्स सेकेंड में सुनाई दी। ये नहीं बताया कि कितनी दूरी पे है, मान लो डी दूरी पे है। अब वो आदमी थर्टी थ्री, अ, मीटर आगे चला गया वॉल की तरफ, राइट, थर्टी थ्री मीटर wall की तरफ चला गया। और अब वो वहाँ जाके फिर से क्लैप कर रहा है। उसने फिर से एक और बार क्या किया, क्लैप। तो जब उसने अब की बार क्लैप किया तो उसको वन पॉइंट फोर सेकेंड्स में अपनी क्लैप की इको सुनाई दी। तो आपको क्या बताना है, velocity of sound in air, air में साउंड की वेलोसिटी क्या है, राइट। तो देखिए कैसे करेंगे इसको। सबसे पहले तो आप जो ये बचा हुआ पोर्शन है, ये वाली दूरी, इसको हम क्या बोल सकते हैं, D minus thirty three, right. चलो शुरू करते हैं। पहले इस वाले पार्ट को two D equals to speed into में टाइम होता है, तो टू डी वी आपको पता ही नहीं है, डी भी नहीं पता है, टाइम कितना दे रखा है वन पॉइंट सिक्स। आप इसको इससे कट करेंगे तो डी इक्वल्स टू आ गया zero point eight times of velocity, right. अब दूसरी तरफ देखिए, इस तरफ देखिए, यहाँ पे फिर से यही फॉर्मूला लगाइए, two D equals to V into में टी। तो डी की वैल्यू यहाँ पे क्या है, डी माइनस थर्टी थ्री लेनी है और वेलोसिटी नहीं पता, टाइम कितना है वन पॉइंट फोर। अगेन आप इसको यहाँ कट कीजिए तो ज़ीरो पॉइंट सेवन पे जा रहा है, तो D minus thirty three equals to zero point seven times of V. इस वैल्यू को डी की यहाँ पुट कीजिए, zero point eight V minus thirty three is equals to zero point seven V. ये ज़ीरो पॉइंट सेवन वी इधर जाएगा तो ज़ीरो पॉइंट वन वी बचेगा, which is equals to thirty three उधर जाके प्लस हो गया तो v equals to thirty three Divided by zero point one point one ऊपर जाएगा तो three three zero metre per second. ये क्या आ गया? Speed of sound in air. तो थ्री थ्री ज़ीरो, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए या लिख लीजिए, मैं पॉज देती हूँ यहाँ पर एक और नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। चलिए, ये है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। ये बहुत ही अच्छा है और हर पेपर में ये क्वेश्चन आया हुआ है, तो हम इसको छोड़ नहीं सकते हैं। देखिए, a metallic sphere with internal cavity, कोई मेटल का ऑब्जेक्ट है उसके अंदर कैविटी है, तो मेटल सिर्फ इसी पोर्शन में होगा, सिर्फ ये इतना मेटल है, ओके, इतना ही मेटल है। अब आगे इसका वेट आपको दे रखा है फोर्टी ग्राम, और साथ ही साथ इन्होंने वेट इसको पानी में डुबाया तो इसका वेट बीस, बीस ग्राम हो गया, और डेंसिटी दे रखी है इसकी आपको एट सेंटीमीटर, सीसी मतलब क्या होता है, सेंटीमीटर क्यूब। तो एक बात बताइए, डेंसिटी पता है और मास पता है इस ऑब्जेक्ट का, वो मास इस कैविटी का तो नहीं है ना, क्योंकि उसमें कैविटी में तो कुछ है ही नहीं, वो तो कुछ भी नहीं है, खोखला है। तो इसका वॉल्यूम निकाल लीजिए, density equals to mass by volume. तो इस मटीरियल का वॉल्यूम ध्यान करके बताइए, मटीरियल का वॉल्यूम क्या होगा। देखिए, density equals to mass upon में volume, then volume equals to mass by density. तो फोर्टी बाई एट, तो आप ध्यान रखिएगा, ये कहीं लिख लीजिए, मटीरियल का आपका जो वॉल्यूम है वो कितना आ गया है, फाइव सेंटीमीटर क्यूब आ गया है। डेंसिटी है ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में होती है। तो ये वॉल्यूम आ गया, हम इसको साइड में कर देते हैं। अब आगे चलिए, इसमें क्या पूछा है, वॉल्यूम ऑफ कैविटी। आप खुद ही बताइएगा, मेरे पास कैविटी का वॉल्यूम पूछा है, तो अगर ये टोटल वॉल्यूम किसके इक्वल होगा, volume of material plus volume of cavity. तो वॉल्यूम ऑफ कैविटी किसके इक्वल होगा, V T minus V M. Total volume तो नहीं पता, पर वी एम हमने अभी निकाला था, कितना आया था वो, फाइव। अब वी टी निकाल लेते हैं, यानी टोटल वॉल्यूम। अब कैसे निकालें नहीं पता। पहले एक बात बताइए, हमारे पास कोई एक ऑब्जेक्ट है, मान लो दस का, दस चीज उसका वज़न है, और वो पानी में जाके छः फील हो रहा है, तो वो जो छः फील क्यों हो रहा है, क्योंकि उस पर पानी ने क्या लगाया है नीचे से बाइंड फोर्स। तो वो जो जितना वो फील हो रहा है उसका मास वो किसके इक्वल होता है, जितना उसका असली मास है माइनस बाइंड फोर्स। तो इसे क्या बोलते हैं, अपेरेंट वेट। तो इसी का हम सॉल्व करेंगे इसी चीज़ को। देखिए, अपेरेंट वेट, अपेरेंट वेट किसके इक्वल होता है, ऑब्जेक्ट का वेट माइनस बाइंड फोर्स। अब अपेरेंट वेट हमको कितना दे रखा है, ट्वेंटी, क्वेश्चन में देखिए ये लिखा, और आपको उसका एक्चुअल वेट कितना है, फोर्टी। तो यहाँ से बाइंड फोर्स निकल जाएगा। तो ये बताइए बाइंड फोर्स किसके बराबर होगा, जितना पानी डिस्प्लेस हुआ और जितना पानी चला गया, हट गया, पानी जितना निकला उसका वेट यहाँ से हमारे पास कितना आया, हम इसको क्या लिख सकते हैं, weight of water displace, weight of water displace. तो वेट ऑफ वाटर डिस्प्लेस हमारे पास ट्वेंटी आ गया।
वेट ऑफ वाटर। तो वेट ऑफ वाटर जितना है वही पानी का वॉल्यूम भी होगा, क्योंकि पानी की डेंसिटी वन है। तो पानी का जितना वॉल्यूम हटा वो इस मटेरियल का ही तो वॉल्यूम होगा ना, पूरे मटेरियल का, मतलब इस पूरी चीज़ का वॉल्यूम होगा। तो ट्वेंटी है पूरी चीज़ का वॉल्यूम, तो यहाँ से आंसर कितना आ जाएगा, ट्वेंटी, फिफ्टीन सेंटीमीटर क्यूब। तो फिफ्टीन सी सी सेंटीमीटर क्यूब को बोलते हैं। तो ये हमारा आंसर है। आगे क्वेश्चन पे बढ़ेंगे, ये क्वेश्चन किया हुआ है हमने, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये बहुत ही आसान क्वेश्चन है। अब यहाँ पे क्या पूछा गया आपसे, the gravitational force of attraction between two bodies. आपको ग्रेविटेशनल फोर्स ऑफ अट्रैक्शन दे रखा है, मास एंड डिस्टेंस आपने डबल कर दिया, तो पूछा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन क्या होगा, सेम ही रहेगा, पर इसको देख लेते हैं कैसे करना है। हमारे पास फोर्स क्या होता है, G M one M two by R square. दो ऑब्जेक्ट उनके बीच की दूरी आर है, राइट। तो उसके उन्होंने मास दोनों का डबल कर दिया और दूरी भी बढ़ा दी है, टू are कर दिया है। तो देखिए नया फोर्स क्या होगा, जी एम वन कितना हो गया, two times of M one, M two कितना हो गया, two times of M two, upon में रेडियस भी दुगना, मतलब सॉरी रेडियस नहीं, दूरी दुगनी कर दी, तो टू are का स्क्वायर, टू are का स्क्वायर क्या होता है, फोर आर स्क्वायर. तो टू टू ऊपर से भी फोर बाहर निकालो, G M one M two, upon में नीचे से भी फोर कॉमन। तो ये पुराना वाला फोर्स है, तो नया फोर्स पुराने वाले फोर्स के इक्वल आया, रिमेन सेम। तो ये इसकी छोटी सी वो है एक्सप्लेनेशन। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, पढ़िए। A running race is organise between ultrasonic, audible, infrasonic wave in medium. क्या बोला है इसमें कि एक रेस हुई, अल्ट्रासोनिक, इंफ्रासोनिक और ऑडिबल, यानी जितनी हम सुन पाते हैं उसकी रेस होती है, तो कौन किसकी वेलोसिटी, कौन जीतेगा ये बोला है। हम्म, तो एक बात बताइए ध्यान से, जो हमारी साउंड वेव्स हैं, जो इंफ्रासोनिक और ये इंफ्रासोनिक, ऑडिबल और अल्ट्रासोनिक, ये मीडियम में ट्रैवल करते हैं, ये मीडियम की प्रॉपर्टी पे डिपेंड करते हैं कि मीडियम कैसा है, मीडियम की प्रॉपर्टी पे डिपेंड करते हैं ये तीनों वेव्स, ना कि उस वेव की कैरेक्टरिस्टिक पे, यानी उनका एम्पलीट्यूड, उनकी वेवलेंथ, उनकी फ्रीक्वेंसी, इस बात पे डिपेंड नहीं करती। तो अलग-अलग फ्रीक्वेंसी की अगर हम अलग-अलग फ्रीक्वेंसी की साउंड वेव्स को छोड़ेंगे तो उनकी वेलोसिटी पूछा, एक तरह से कौन विनर होगा। एक बात बताइए, जब वो इनकी आ, मतलब फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड ही नहीं कर रहा, अलग-अलग फ्रीक्वेंसी के आपको वेव्स दे दिए हैं, जब वो फ्रीक्वेंसी पे डिपेंड नहीं कर रहा, मटेरियल पे डिपेंड कर रहा है, और सेम इन अ मीडियम, एक ही मीडियम से पास हो रहे हैं, तो सबकी स्पीड क्या रहेगी, सेम रहेगी, कोई ना जीतेगा कोई नहीं हारेगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ेंगे हम। तो यहाँ पे क्या पूछा आपको, a spaceship travelling in space, ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा क्वेश्चन है, तो इसको देखिएगा ध्यान से।
A spaceship travelling in a space at 300 kilometre per second fires its engine. भाई एक एक स्पेसशिप जा रहा था, एक स्पेसशिप ऐसे जा रहा था, उसने सडनली अपना इंजन वो कर दिया, चालू कर दिया, और आपको पता है उसकी स्पीड बढ़ जाएगी, बहुत फराटे से जाएगा वो। तो आपको कुछ सिनेरियो है, मैं समझा देती हूँ। एक स्पेसशिप दे रखा है, उसकी आपको पहले की स्पीड यानी कि यू दे रही, यू दे दिया, और कहा कि पंद्रह सेकंड के लिए, पंद्रह सेकंड के लिए उसने अपना जो इंजन है ना वो चालू किया, जिससे कि इसने स्पीड पकड़ ली, सिक्स हंड्रेड किलोमीटर पर सेकंड की स्पीड से चल रहा है और अब नॉर्मल चलता ही जा रहा है यूनिफॉर्म वेलोसिटी से। ये इसकी फाइनल भी है। अब इसने कहा है एक मिनट में वो कितनी दूरी तय करेगा, यानी टोटल आपको डिस्टेंस निकालना है। तो आप देखिए बहुत ही सिंपल है, आपको इनिशियली यू दे रखा था, वी दे रखा था, टी दे रखा था, तो आप एक्सेलरेशन निकाल लेंगे यहाँ से। टी भी दे रखा है आपको पंद्रह सेकेंड, तो एक्सेलरेशन किसके इक्वल होगा, v minus u by T. तो सिक्स हंड्रेड में से आप थ्री हंड्रेड को माइनस करो, अपॉन में फिफ्टीन, थ्री हंड्रेड माइनस करना है, तो थ्री हंड्रेड अपॉन में फिफ्टीन आ गया। तो ये फिफ्टीन की टेबल कितने पे जाएगा, ये ट्वेंटी पे, तो twenty kilometre per second square क्या आ गया हमारे पास, एक्सेलरेशन। अब बताइए उसने पंद्रह सेकंड में पहले निकाल लेते हैं उसने कितनी दूरी को तय किया होगा पंद्रह सेकंड में, तो U T plus half A T square. Initial speed कितनी थी, थ्री हंड्रेड, टाइम कितना लिया पंद्रह सेकेंड, ए कितना है ट्वेंटी, और टाइम कितना लिया पंद्रह सेकेंड। दो बार लिखेंगे इसको फिफ्टीन और फिफ्टीन को। तो आप इसको ना सॉल्व कीजिए, टू यहाँ पे टेन पे जा रहा है, फिफ्टीन की टेबल थ्री पे बढ़िए, तो यहाँ क्या आएगा फोर फाइव डबल ज़ीरो, फिर फिफ्टीन को फिफ्टीन के टेबल से मल्टीप्लाई करेंगे टू टू फाइव ज़ीरो। कहने का मतलब हमारा शुरू का डिस्टेंस इतना आ गया, उसने जब इंजन शुरू किया तो इतनी दूरी तय की उस पंद्रह सेकंड में। अब पूछा एक मिनट में कितनी दूरी तय करेगा, तो देखिए कैसे करेंगे। अब उसके बाद तो उसकी स्पीड सेम ही है ना, तो डिस्टेंस इक्वल्स टू क्या होता है, स्पीड इंटू में टाइम। बाद की स्पीड कितनी है सिक्स हंड्रेड, कितना समय और लेगा अभी वो आगे, कितना एक मिनट में से पंद्रह सेकंड घटा दो तो फोर्टी फाइव सेकंड और चलेगा। तो आप इसको इससे मल्टीप्लाई करो फोर्टी फाइव से, थर्टी सिक्स फाइव, तो ये आ गया टू सेवन डबल ज़ीरो। तो उसने शुरू के पंद्रह सेकंड में इतनी दूरी तय की, बाद के फोर्टी फाइव सेकंड में इतनी दूरी तय की। तो इसने कहा है कि जब वो इंजन शुरू किया तब से लेके लास्ट तक उसने कितनी दूरी तय की, तो टोटल इस नंबर को इस नंबर को आप ऐड कर दो, तो जब आप ऐड करोगे तो क्या आ जाएगा थ्री थ्री सेवन फाइव ज़ीरो। आप करके देखिएगा तो यही नंबर आ जाएगा आपके पास, टू सेवन ट्रिपल ज़ीरो को जब आप ऐड करेंगे तो three three seven five zero answer आ जाएगा। तो ये है आपका आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
देखिए कितना अच्छा सा क्वेश्चन आ गया, छोटा सा बिल्कुल। तो आपको वेलोसिटी टाइम ग्राफ दे रखा है, तो वेलोसिटी टाइम ग्राफ का स्लोप क्या होता है, एक्सेलरेशन, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। इसमें आगे क्या पूछा है कि फोर्स निकालना है और उस बॉल का मास दे रखा है। एफ बराबर क्या होता है हमारे पास, एम ए। एम तो दे रखा है, ए नहीं पता, पर लेकिन एक बात और ध्यान रखिएगा, ए निकाल सकते हैं हम। कैसे, हमारे पास v बराबर क्या होता है, u प्लस ए टी। तो v कितना दे रखा है हमें, और यहाँ पे निकाल लेते हैं। तो v ट्वेंटी, इनिशियल उसकी स्पीड देखिए ज़ीरो है, a इंटू में t कितना है चार, तो a बराबर क्या हो गया twenty by four, that will comes out to be five. Force बराबर एम ए, तो मास कितना है सौ ग्राम, सौ को थाउजेंड से डिवाइड करो के जी बनाने के लिए, इंटू में फाइव, तो ये आपके पास दो ज़ीरो कट, ज़ीरो पॉइंट फाइव आपके पास क्या आ जाएगा न्यूटन आंसर। तो आंसर है zero point five newton. Next question पे चलते हैं। ओके, ये कन्वेक्स मिरर एंड उसका टॉपिक है, तो ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा क्वेश्चन है, बहुत ज़्यादा अच्छा। आप इसको पढ़ लीजिए क्योंकि मुझे अलग से स्पेस चाहिए। वन सेंटीमीटर का मैं यहाँ लिख देती हूँ जो जो हमें चाहिए। आपके पास वन सेंटीमीटर ऑब्जेक्ट की हाइट दे रखी है एक सेंटीमीटर, और उसको प्रिंसिपल एक्सिस फोकल लेंथ दे रखी है, कन्वेक्स है तो पॉजिटिव लेंगे आप। उसके बाद इमेज का आपको find its distance of image U पूछा है, फाइंड इट्स डिस्टेंस, इट्स मतलब ऑब्जेक्ट का डिस्टेंस पूछा है, और उसकी हाइट कितनी दे रखी है इमेज की, ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर। तो मैं इसको अलग से सॉल्व कर रही हूँ, यहाँ स्पेस कम है, तो आप इसे देखिएगा कैसे करना है, राइट। मैं वैल्यूज़ देख लेती हूँ सारी। आपको एच ओ कितना दे रखा है वन सेंटीमीटर, एच आई कितना दे रखा था ज़ीरो पॉइंट सिक्स सेंटीमीटर, और फोकल लेंथ कितनी दे रखी थी सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। You आपको पूछा है, तो देखिए इसको किस तरीके से अप्रोच करेंगे। एच आई, आप मिरर की बात कर रहे हैं तो H I by H O यानी magnification equals to minus V by U. तो एच आई कितना है आपके पास zero point six, H O one minus V upon में यू. तो आपके पास यहाँ से वी बराबर क्या आ गया minus zero point six U. एक तो आपको ये रिलेशन मिल गया, राइट। तो इसी को हम आगे यूज़ कर लेंगे। तो बताइए आपके पास फॉर्मूला क्या होता है मिरर का, one by F is equals to one by V plus one by U, क्योंकि मिरर है तो डायरेक्ट मैं तो यही वाला यूज़ करती हूँ, ऊपर मल्टीप्लाई नीचे प्लस, पुट कीजिए सारी value. Minus zero point six times of U, ये यू लिखा है फोर नहीं है, मल्टीप्लाई फिर से यू अपॉन में आपके पास वी कितना है minus zero point six U plus U, दो बार हो गया। ओके, अब एफ कितना है सेवन पॉइंट फाइव ऊपर एज इट इज़ रहने दीजिए सब कुछ ताकि हम कट ही कर सकें उसको, वो यू है, ध्यान रखिएगा। फिर एक में से ज़ीरो पॉइंट सिक्स आएगा तो ज़ीरो पॉइंट फोर यू बचेगा, एक यू से तो एक you cut, seven point five into में ज़ीरो पॉइंट फोर अपॉन में minus zero point six is equals to आपके पास यू आएगा। पॉइंट से पॉइंट गया, टू टू ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, इस पॉइंट को हटाओ नीचे लगाओ थ्री की टेबल से, यहाँ टेन, थ्री टू ज़ा सिक्स, ये तो ये हमारे पास यू कितना आ गया, यहाँ पे टू के टेबल से इसको काट दो फाइव और फाइव फाइव ज़ा, तो हमारे पास यू आ गया फाइव सेंटीमीटर, वो भी यहाँ पे माइनस है तो माइनस, तो यू आ गया फाइव सेंटीमीटर। आइए देखते हैं सही है कि नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम, क्वेश्चन नंबर इलेवन। इसमें आपको ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, the weight of body in air. आपको एक ऑब्जेक्ट है उसका जो असली वेट है वो दे रखा है, ध्यान रखिएगा वेट दे रखा है ना कि मास, हाउ मच इसका आपको अपेरेंट वेट निकालना है और साथ में if it displaces four hundred C C of water, यानी फोर हंड्रेड पानी को, फोर हंड्रेड एम एल पानी को उसने क्या कर दिया, डिस्प्लेस। अब एक बात बताइए, जितना पानी डिस्प्लेस किया वही तो उसका मास भी होगा, तो मास ऑफ डिस्प्लेस वाटर आपको फोर हंड्रेड ग्राम है, तो वेट ऑफ डिस्प्लेस वाटर कैसे निकालेंगे? वेट, वेट को, ये तो पहली बात ग्राम है, इसको केजी बना लीजिए। अगर मैं एक्सेलरेशन जी से मल्टीप्लाई कर दूँ मतलब, तो आपके पास ये क्या आ गया, weight of water displace. Apparent weight क्या होता है, असली weight minus weight of water displace, लिख लीजिएगा आप डिस्प्लेस। टोटल वेट हंड्रेड न्यूटन है और जितना पानी डिस्प्लेस हुआ है फोर, तो यहाँ पे आ गया आंसर नाइन्टी सिक्स न्यूटन, तो ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलेंगे, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। आपको इसमें क्या बोला गया है, the velocity of body of mass hundred gram is increased. पढ़िए आप यहाँ से, एक बॉडी है उसका मास दे रखा है, वेलोसिटी चेंज हो रही है टाइम में, तो बहुत आसान है, फोर्स बराबर एम ए और एक्सेलरेशन का फॉर्मूला पुट कर दीजिए, यहाँ से आपका आंसर आ जाएगा। मास आपको हंड्रेड ग्राम है तो उसको पहले तो केजी बनाएंगे ऑब्वियसली। We कितना दे रखा है आपको, three, uh, thirty, thirty six kilometre per hour है, उसको आप मीटर पर सेकंड बना लीजिए फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करके, तो एटीन की टेबल पे टू पे जाएगा तो आपको फाइनल वेलोसिटी टेन दे रखी है, इनिशियल फाइव दे रखी है, टाइम कितना दे रखा है फाइव सेकेंड, तो ये आ गया हंड्रेड अपॉन में थाउजेंड इंटू में फाइव बाई फाइव कितना हो जाएगा वन, तो ये ज़ीरो पॉइंट वन न्यूटन आपका आंसर आ रहा है। यस राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
ये भी काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चंस अच्छे हैं, आप इनकी प्रैक्टिस कीजिए। A body freely falling from rest has acquired a velocity v। कहने का क्या मतलब है, कोई बॉडी इतनी ऊंचाई से नीचे फेंकी गई ग्राउंड पे, इतनी ऊंचाई से, एच ऊंचाई से फेंकी गई और उसकी वेलोसिटी v थी वहाँ पे। अब वो ये पूछ रहे हैं कि कितनी ऊंचाई से फेंकें कि इसकी वेलोसिटी क्या हो जाए डबल, यानी कि इसको किस पॉइंट से फेंकें कि इसकी वेलोसिटी जितनी पहले थी ना उससे डबल हो नीचे आने पर, ठीक है, जब वो आ रही है। तो देखिए इसे हम किस तरीके से अप्रोच करेंगे। यहाँ से देखिएगा, आपके पास ये फॉर्मूला होता है v square equals to U square plus two A S, Newton's third law, ठीक है। जब उसकी हाइट एच है तो उसकी वेलोसिटी कितनी है वी, ऊपर से फेंकी गई है चीज़, राइट, तो उसकी इनिशियल, अ, जो शुरुआत में जो बॉडी फ्री फॉल कर रही है तो इनिशियल वेलोसिटी ये क्या हो गई ज़ीरो। तो हमारे पास वी स्क्वायर इक्वल्स टू क्या हो जाएगा, ज़ीरो का स्क्वायर फिर प्लस टू, ए की जगह हम यहाँ क्या रखेंगे जी, और एस की जगह ऊंचाई इस बार एच, एच से रिप्रेजेंट करना है। तो हमारे पास यहाँ पे हाइट, अभी हाइट कितनी आ गई है, तो वी स्क्वायर अपॉन में टू जी, ये तो अभी हमारे पास हाइट आ गई है। अब वो कह रहे हैं कि वी स्क्वायर नहीं होनी, वी नहीं होनी चाहिए, वेलोसिटी उसकी टू वी होनी चाहिए, तो कितनी हाइट से फेंके, तो देखिए H dash equals to V आपको दुगना रखना है, तो टू वी का स्क्वायर अपॉन में G H, sorry two G, तो एच डैश टू का स्क्वायर फोर बाहर ले लो, वी स्क्वायर अपॉन में यहाँ क्या बचेगा टू जी। देख रहे हो नई हाइट पुरानी वाली हाइट के चार गुना है, तो यानी कि मैं अगर ये देखो दुगना तीन चार, मैं इस पॉइंट पे चली जाऊँ तो वेलोसिटी क्या हो जाएगी दुगनी। बट ये नहीं पूछा था, ये पूछा है the distance it has to fall down further for its, तो कितना और उसे जाना पड़ा ऊपर। तो देखिए पहले वो एच पे है तब हाइट we थी, वो यहाँ पे से फेंकेगा तो टू we हो जाएगी उसकी, बट लेकिन ये पूछा है कितना उसे ऊपर जाना पड़ा। तो देखिए ये टोटल फोर एच है, तो जाना कितना पड़ा उसे थ्री एच, तो तीन ज़्यादा ऊंचाई पे उसे जाना पड़ा, जो भी ऊंचाई थी उसकी तीन और ज़्यादा उसको ऊंचाई पे जाना पड़ा, और वहाँ से वो फेंकेगा तो वेलोसिटी कितनी हो जाएगी डबल। क्वेश्चन ये भी आ सकता था किस ऊंचाई से फेंका जाए तो फोर एच होता, पर कितना जाना पड़ा थ्री एच। ये क्वेश्चन चलते हैं द वेलोसिटी टाइम ग्राफ। अब देखिए वेलोसिटी टाइम ग्राफ का जो एरिया अंडर द कर्व होता है ये हमें क्या बताता है, डिस्टेंस यानी डिस्प्लेसमेंट बताता है। तो आपको ये डिस्प्लेसमेंट पूछा है तो निकालिए, इन तीनों का एरिया ही तो निकालना है, तभी तो हमें डिस्प्लेसमेंट मिलेगा। तो कैसे, क्योंकि आपकी चेंज जो वेलोसिटी होती है उसे हम क्या लिख सकते हैं, D S by D T. तो डी एस क्या हो जाएगा, वी डी टी, मतलब एरिया निकालना है, कहने का मतलब निकालिए इसका एरिया, इसका एरिया और ये रेक्टेंगल है। तो हाफ बेस कितना है पहले वाले का, थ्री, ऊंचाई कितनी है टू। मैं यहाँ पे करती हूँ हाफ, बेस कितना है थ्री, ऊंचाई कितनी है टू, प्लस दोबारा हाफ, बेस कितना है, ये देखिए ये बेस एक है और हाइट कितनी है, ये हाइट माइनस टू, और रेक्टेंगल का वो क्या होता है area, length one into breadth one, तो यहाँ पे टू से टू कैंसिल थ्री, फिर प्लस टू से टू गया तो minus one plus one, one से वन गया तो थ्री आंसर आ गया थ्री मीटर्स। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, इसमें मैथ्स लगेगी, ये फिजिक्स में आ गया क्वेश्चन पर मैथ्स लग रही है इसमें साफ साफ पढ़िए। A particle has displacement twelve centimetre towards east, east west north south. तो इसके लिए कैमरा खोलना पड़ेगा। तो इसमें क्या बोला है कि इन्हों ये पहले ट्वेल्व सेंटीमीटर ईस्ट की तरफ गया, फिर वहाँ से नाइन सेंटीमीटर वो नॉर्थ की तरफ गया और छः सेंटीमीटर वर्टिकली अपवर्ड, अपवर्ड मतलब ऊपर नहीं, अपवर्ड मतलब बाहर की ओर। अरे कहाँ पे ऐसे गया, फिर ऐसे और बाहर की ओर। मैं आपको दिखाती हूँ कैसे, आप ध्यान से देखिएगा। इस ऊपर इसमें क्या बताया कि ऑब्जेक्ट ट्वेल्व सेंटीमीटर, ये देखिए यहाँ पे ऑब्जेक्ट है, पहले वो ईस्ट में गया ट्वेल्व सेंटीमीटर जैसे आपको स्क्रीन पे दिख रहा है, फिर वो कहाँ गया नॉर्थ में, कितना नाइन सेंटीमीटर इस पॉइंट पे पहुँच गया है, ठीक है, जैसा आपको इसमें दिखाई दे रहा है यहाँ पे। अब उसमें बोला है कि वो वर्टिकली अपवर्ड भी गया है, यानी कि बाहर की ओर। मैं दिखाती हूँ आपको, ये देखिए। तो इन्होंने क्या बोला कि पहले वो इस तरफ गया ट्वेल्व सेंटीमीटर, फिर नाइन सेंटीमीटर ऊपर गया, यहाँ से जाने के बाद ऊपर, फिर बाहर वर्टिकली अपवर्ड मतलब वो बाहर की तरफ गया है सिक्स सेंटीमीटर बाहर। तो यानी इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक का क्या निकालना है, डिस्प्लेसमेंट। मैं रिपीट कर रही हूँ, ट्वेल्व सेंटीमीटर इधर, ट्वेल्व सेंटी नाइन सेंटीमीटर इस तरफ गया, पहले पहले ऐसे फिर ऐसे, राइट, और फिर बाहर की तरफ सिक्स सेंटीमीटर बाहर। तो अब बाहर कैसे दिखाएं, देखिए आप मैथ्स में ऐसे नहीं बनाते हैं जेड एक्सिस, इसका मतलब क्या होता है बाहर और इसका मतलब क्या होता है अंदर। मैं आपको दिखाती हूँ ये भी, ये देखिए, ये जो हम इस तरफ डिनोट करते हैं ये वाली चीज़, इसका मतलब क्या है कि कोई चीज़ ऐसे बाहर की तरफ है, और जो हम ये दिखाते हैं इसको हम मान लीजिए कि अंदर की तरफ, इसके नीचे, राइट। तो देखिए अभी हमारा सिक्स सेंटीमीटर बाहर दिखाना है तो इसी तरफ दिखाना पड़ेगा क्योंकि बाहर, तो सिक्स सेंटीमीटर इधर, तो यानी आपको ये डिस्टेंस निकालना है ये वाला, और इस असली में देखना है तो यहाँ से लेके इस पॉइंट तक का डिस्टेंस। तो देखिए कैसे निकालेंगे वो देखते हैं हम।
चलिए अब क्वेश्चन अगर समझ आया तो देखिए बहुत ही आसान ये है इसको निकालने का तरीका। जब भी आपको इस तरीके से आ जाए ना, ये एक्स एक्सिस है, ये वाई है और ये जेड है, तो आपको डिस्प्लेसमेंट निकालनी है। तो डिस्प्लेसमेंट किसके इक्वल होएगी हमारी, पहले यहाँ पे मैं सिंपल बता देती हूँ, twelve I cap X axis के अलोंग, फिर नाइन जे कैप और यहाँ पे सिक्स जेड। इस सब की वैसे जरूरत नहीं पड़ेगी, जेड की जगह के रख लीजिए। मैं सीधा इसका फॉर्मूला बताती हूँ, तीनों का ना आप स्क्वायर कर दीजिए। ये वेक्टर्स का टॉपिक है, twelve square nine square plus six का स्क्वायर। तो अब एक बात बताइए, twelve square one forty four, nine का स्क्वायर एटी वन और सिक्स का स्क्वायर क्या होता है थर्टी सिक्स। जब आप इस पूरे को ऐड करोगे तो ये टू सिक्सटी वन सेंटीमीटर आ जाएगा, under root two sixty one. Solve नहीं करना, बस ये इतना बताना था, राइट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। यहाँ पे क्या बोला गया है कि a body of mass two K G is thrown up vertically with the kinetic energy of this. इसके लिए हम आपको एक शॉर्ट ट्रिक भी बताऊंगी, बट पहले हम इसको अच्छे तरीके से करेंगे। एक बॉडी है, दो के जी मास है, उसको ऊपर फेंका गया, काइनेटिक एनर्जी आपको दे रखी है, ओके, एक्सेलरेशन भी दे रखा है, the height at which the kinetic energy of body becomes half of the original value. देखिए आपको कहा है कितनी ऊंचाई पे फेंकेगी काइनेटिक एनर्जी हाफ हो जाए, तो इसे हम कैसे करेंगे, देखिए जो कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी लगा दीजिए, काइन पहले वाली जो काइनेटिक एनर्जी है, पहले उसमें कोई पोटेंशियल एनर्जी नहीं है क्योंकि वो चीज़ नीचे है, जब वो ऊपर चली जाएगी तो उसकी काइनेटिक एनर्जी बाद की और उस ऊपर जाने के बाद पोटेंशियल एनर्जी स्टोर होगी, वो दोनों के दोनों वैल्यू क्या होंगी सेम। पहले वाली जो आपकी काइनेटिक एनर्जी है वो फाइव हंड्रेड है, पोटेंशियल एनर्जी ज़ीरो है। बाद वाली आपको क्या पूछी है, काइनेटिक एनर्जी कह रहे हैं हाफ हो जाए, और आपको हाइट पूछा है तो एम जी एच, यहाँ से ये कट, तो एम जी एच की वैल्यू कितनी आ गई टू हंड्रेड, टू फिफ्टी। तो आपको हाइट पूछा है तो टू फिफ्टी अपॉन में मास कितना दे रखा है टू के जी, के जी को के जी रहने दीजिए, जी की वैल्यू कितनी का है टेन, तो ज़ीरो से ज़ीरो तो ट्वेल्व पॉइंट फाइव। और मैं आपको अब बताती हूँ इसकी शॉर्ट ट्रिक कि आपको कैसे करना है, पेपर में क्वेश्चन आ जाए सिंपल, जब भी इस तरह का क्वेश्चन आ जाए ना, हाइट को क्या करना, जितनी काइनेटिक एनर्जी दे रखे है ना उसका हाफ करके सीधा आप उसके मास और जी से मल्टीप्लाई कर देना, बस ख़त्म। जो भी मास भी दे रखा है, जी की वैल्यू आपको पता है, सीधा ही क्वेश्चन हो जाएगा आपका। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ेंगे। क्या बोला है, अ मास ऑफ फोर के जी, ये लॉ ऑफ कंजर्वेशन का क्वेश्चन है। देखिए मास ऑफ फोर के जी मूविंग एट, कोई फोर के जी का ऑब्जेक्ट है जो कि थ्री मीटर पर सेकंड की स्पीड से चल रहा है, और कोई इधर से आ रहा है ऑब्जेक्ट जिसका मास कितना दे रखा है छः किलो और टू मीटर पर सेकंड की स्पीड से वो चल रहा है अपोजिट डायरेक्शन में, और वो दोनों ना कंबाइन हो गए, एक दूसरे से स्टिक हो गए, एक बन गए, ठीक है। अब इसकी वेलोसिटी बतानी है, जब वो एक बन गए तो टोटल मास कितना हो गया टेन। तो पहले वाला जो मोमेंटम्स का सम है वो बाद वाले मोमेंटम के फाइनल मोमेंटम के इक्वल होना चाहिए ना, इसकी वेलोसिटी आपको पूछी है। तो पहले वाले दोनों मोमेंटम मास इंटू वेलोसिटी इसका निकाल लीजिए, थ्री इंटू में फोर, प्लस सिक्स इंटू में टू, पर ये ध्यान रखिएगा वो उल्टी दिशा में आ रहा है, इक्वल्स टू टेन इंटू में वेलोसिटी। तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, यहाँ पे टेन इंटू में वेलोसिटी, ट्वेल्व से ट्वेल्व कैंसिल, तो वेलोसिटी कितनी आ गई, ज़ीरो, राइट। तो आपके पास आंसर क्या आएगा इसका, ज़ीरो। ये क्वेश्चन पढ़िए, इसमें क्या बोला है, a machine gun fire sixty bullet per minute. कोई मशीन गन है, साठ गोलियाँ छोड़ रही है पर मिनट, वेलोसिटी भी दे रखी है, हर बुलेट का मास भी दे रखा है, पावर निकालनी है। पावर का क्या फॉर्मूला होता है, एनर्जी बाय टाइम, यानी work done by time. Work done लिख लीजिए चाहे तो यहाँ पे। कौन सी एनर्जी लेंगे, बुलेट भाई काइनेटिक एनर्जी होगी, काइनेटिक एनर्जी बाय टाइम, और एक ये एक गोली की निकल जाएगी, आपको बहुत सारी गोलियाँ दे रखी हैं, यानी सिक्सटी, सिक्सटी यहाँ पे क्या है, जितनी गोलियाँ हैं, तो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला लगा दो, half M V square into में सिक्सटी अपॉन में टाइम, बस हो गया ये क्वेश्चन। तो मास कितना दे रखा है, ग्राम में है, तो उसको केजी बना लीजिए, राइट। जब भी कोई मास ग्राम में दे रखा हो केजी बनाइए। वेलोसिटी आपको कितनी दे रखी है, सेवन हंड्रेड का स्क्वायर इंटू में सिक्सटी अपॉन में टी कितना दे रखा है आपको, पर मिनट बोला है आपको, एक मिनट में कितने सेकंड, साठ सेकंड। बस सॉल्व कीजिए, ये वाला आंसर आपका आ जाएगा, ठीक है। अगर आपको देखना है आंसर कैसे, अगर मैं मैंने सब मिटा दिया है, आप एक बार कीजिए, मैं तो डायरेक्ट करती, फिफ्टीन का वहाँ स्क्वायर बन रहा था, आप एक बार करके देखना। ये क्वेश्चन Chemistry का हम कर चुके हैं। अब ये वाला क्वेश्चन ना लास्ट में करेंगे क्योंकि काफ़ी बड़ा सा है, हम बाद में करेंगे। ये वाला क्वेश्चन देखिए, विच इज़ करेक्ट स्टेटमेंट. देखिए मायोपिया क्या होता है कि हमें पास का दिखता है, दूर का नहीं दिखता है, तो इसमें सीधा सीधा ही आंसर है, a person with myopia can see nearby object, ये आप पढ़ लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर आपको क्या दे रखा है, फोर बाई थ्री, तो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स ऑफ वाटर दे रखा है आपको फोर बाई थ्री। रिफ्रैक्टिव, वैसे तो इसका डायरेक्ट आंसर है, ये शिफ्ट नंबर थ्री में भी था क्वेश्चन सेम। ऑफ ग्लास भी दे रखा है आपको वन पॉइंट फाइव यानी थ्री बाई टू, मैं पूरा ही लिख देती हूँ। आपको refractive index of glass with respect to water निकालना है। Refractive index of glass with respect to water, that will comes out to be refractive index of glass upon में refractive index of water. Glass का कितना है, थ्री बाई टू, और आपका वाटर का कितना है, three by four, wait four by three, तो नाइन बाई एट आंसर आ गया है। ये डायरेक्ट याद रखिएगा वैल्यू, तो अच्छा रहेगा आपके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ठीक है, इसमें देखिए क्या बोला है, कन्वर्जिंग लेंस रियल इमेज बनाता है। और हम्म, देखिए ध्यान से सुनना, इसके मैं आपको एक शॉर्ट ट्रिक बताती हूँ। सबसे पहले आप ये बताइए कि प्रिज्म में मैंने आपको क्या बताया था कि भाई लाइट जाती है डेविएट हो जाती है, तो डेविएशन कैसे याद किया था हमने फॉर्मूला, जितना प्रिज्म का एंगल है, ये वाला एंगल और म्यू माइनस वन। ये डेविएशन निकालने का तरीका है। ऐसे ही ग्लास स्लैब में होगा, ध्यान से देखिएगा। उस क्वेश्चन में ये कहा है कि एक कन्वर्जिंग लेंस है, कोई ऑब्जेक्ट यहाँ रखा, उसकी कोई इमेज बनती यहाँ पे बनती, ऐसे उल्टी इमेज बनती। वैसे तो मैं अभी बिल्कुल पॉइंट में लेके बता देती हूँ। यहाँ कोई ऑब्जेक्ट है, इसकी जो इमेज है वो यहाँ बनती, यहाँ बन रही थी इमेज, पर इन्होंने क्या किया, इस इमेज के बनने से पहले ही इसके आगे यहाँ पे क्या रख दिया, कोई ग्लास स्लैब जिसकी थिकनेस एक्स है, टी एक्स कुछ भी मान लो। तो ये अब देखो यहाँ पे तो रिफ्रैक्शन भी होगा, जब ये लाइट जाएगी रिफ्रैक्शन ये ऐसे जाएगी आई, और ये नहीं होता तो ये इधर से जाता, तो यानी शिफ्ट हो गया, जो इमेज है वो अब पीछे बन रही है, यहाँ पे बन रही है, बननी उसको यहाँ चाहिए थी इस पॉइंट पे, तो हमें ये शिफ्ट निकालना है। तो मैं इसका तरीका बताती हूँ, जैसे एंगल ऑफ डेविएशन निकालते हैं वैसे ही शिफ्ट निकालो भाई। तो ये शिफ्ट किसके बराबर होगा, उससे रिलेट करना बहुत आसानी से आपको याद होएगा, रिलेट करके करो। तो देखिए अगर यहाँ पे प्रिज्म होता तो डेविएशन इक्वल्स टू क्या होता, ए म्यू माइनस वन। तो यहाँ पे शिफ्ट बराबर डेविएशन की जगह मैंने रख दिया शिफ्ट, ए, ए थोड़ी ना लेंगे यहाँ पे, तो क्या लेंगे इसकी थिकनेस और mu minus one same to same, बस एक और चेंज यहाँ न्यू लगा देना एक और। तो इसको हम ऐसे नहीं लिख सकते, x one minus one by mu. तो ये आपका क्या आ गया आंसर, कितना शिफ्ट होता है इमेज में, ये फॉर्मूला याद रखना, डायरेक्ट भी पेपर में आ सकता है। थिकनेस और रिफ्रैक्टिव इंडेक्स दे देंगे, पूछेंगे कितना इमेज पीछे शिफ्ट होएगी। तो देखिए ये इसका आंसर है ऑप्शन नंबर टू। तो इतना पीछे जाके अब इमेज बनेगी option number two. Next question, a charge at rest produces electric field obviously. Next question पे चलते हैं, बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन आ गए हैं, अब जल्दी जल्दी करते हैं। देखिए आपको यहाँ पे तीन रजिस्टर्स दे रखे हैं, उन सब का आपको क्या दे रखा है, टू वोल्ट से कनेक्ट किया है, इसका टू दे रखा है, थ्री दे रखा है, ओम फाइव ओम इसका रेजिस्टेंस, और इसके अक्रॉस वोल्टेज निकालने हैं। तो इसमें टोटल आर निकाल लीजिए पहले, उसके बाद टोटल आई निकाल लीजिए। तो वी बराबर I R, we कितना है आपके पास टू, आई पता नहीं है और आर सीरीज़ में है तो जोड़ दो, पाँच छः सात आठ नौ दस, तो आई आपके पास क्या आ गया two by ten. Two by ten क्या होता है zero point two, one by five. Okay, ये आपके पास क्या आ गया है, आई आ गया है। अब आपको इसके अक्रॉस क्या निकालना है, वी। तो वी बराबर I R, क्योंकि आई तो सेम रहता है, तो ज़ीरो पॉइंट टू इंटू में आर कितना है थ्री, तो ये आ गया ज़ीरो पॉइंट सिक्स वोल्ट। तो ये टेंथ क्लास का क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं, ये भी हमारे हर पेपर में आया हुआ है, ये अपेरेंट डेप्थ वाला। तो इसमें क्या बोला है कि कोई चिड़िया है, बर्ड है, और यहाँ पे एक लेक है, यहाँ पे एक फ़िश है, ठीक है, और फ़िश कितनी गहराई में है, ये वाई ऊंचाई पे है और फ़िश एक्स गहराई में है, एक्स। अब फ़िश तो उस बर्ड को यहाँ दिखाई देगी, ठीक है।
अब ये पूछा है कि ये दूरी कितनी होगी, तो पहले अपीयरेंट डिस्टेंस निकाल लेते हैं, राइट। तो म्यू बराबर क्या होता है, रियल डेप्थ अपॉन में अपीयरेंट डेप्थ। हम्म, अपीयरेंट डेप्थ किसके इक्वल होगा, रियल डेप्थ एक्स है अपॉन में म्यू। तो आ गया अपीयरेंट डेप्थ। तो बर्ड कितनी ऊंचाई पे है, bird Y plus X by mu, तो ऑप्शन नंबर फोर। ओके, तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। Question number eight, a man uses a concave mirror for shaving, he keeps his. अब देखिए कनकेव मिरर है तो आपको फॉर्मूले सारे याद हो गए होंगे। उसका फेस पच्चीस सेंटीमीटर दूर है, यानी आपको यू कितना दे रखा है, ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, और इमेज एम, एम की वैल्यू वन पॉइंट फोर दे रखी है, यानी मैग्नीफिकेशन। ठीक है, आपको फोकल लेंथ निकालनी है तो कर दीजिए इसको फटाफट से। देखिए मिरर की बात हो रही थी वहाँ पे, तो हमारा जो मिरर होता है उसमें मैग्नीफिकेशन किसके इक्वल होता है, माइनस वी बाई यू. तो आपका मैग्नीफिकेशन कितना दिया हुआ है, one point four equals to minus V by U. तो यहाँ से आप एक रिलेशन निकाल लीजिए, और आपको यू की वैल्यू पच्चीस दी हुई थी, वो भी माइनस पच्चीस, तो आप यहाँ पे रख दीजिए। तो आपके पास वी कितना आ गया, वन पॉइंट फोर इंटू में ट्वेंटी फाइव। तो आप इसको सॉल्व करेंगे तो ये कितना आएगा, थर्टी फाइव सेंटीमीटर। ये हमारे पास वी आ गया है, फोकल लेंथ निकालनी है बस। तो one by F equals to one by V plus one by U. Direct वाला फॉर्मूला ले लेते हैं, यू वी अपॉन में वी प्लस यू वाला। तो वी पैंतीस है, you minus पच्चीस है, फिर दोबारा पैंतीस माइनस पच्चीस, तो नीचे टेन आ गया। Thirty five into twenty five upon में टेन, फाइव टू ज़ा टेन, फाइव फाइव ज़ा, ओके फाइव ज़ा fifteen, one seventy five by two. तो ये इसको डिवाइड करो आप, eighty seven point five answer आ रहा है। कहाँ है question, eighty seven point five, option number one. Atom bomb और हाइड्रोजन बम, भाई देखिए एटम बम में क्या होता है, फ्यूजन होता है। एटम बम में फ्यूजन होता है और हाइड्रोजन बम में फ्यूजन। जब आपका फ्यूजन होता है तो वहाँ पे क्या होता है, दो, एक न्यूक्लियाई को दो में कन्वर्ट करते हैं, एनर्जी निकलती है। पर फ्यूजन में, न्यूक्लियर फ्यूजन में या हाइड्रोजन बम में क्या होता है कि दो न्यूक्लियाई मिलके एक बन रहे हैं और उनको मिलाने के लिए भी एनर्जी देनी पड़ती है, देते थोड़ी एनर्जी है पर बहुत ज़्यादा निकलती है, तो फ्यूजन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, ये वाला बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है ये वाला। तो इसमें देखिए पोटेंशियल डिफरेंस आपको निकालना है, ठीक है, कहाँ पर निकालना है, इस are to के अक्रॉस निकालना है। तो देखिए इसे हम किस तरीके से अप्रोच करेंगे। आर वन पंद्रह है, डायरेक्ट कर रही हूँ, are to भी पंद्रह है, तो ये दोनों सीरीज़ में है तो इनका थर्टी हो गया, ये इधर वाला हिस्सा थर्टी आ गया हमारे पास, ये हिस्सा थर्टी, आर थ्री आपको देखिए थर्टी दे रखा है। जब मैंने आपको बताया था पैरेलल में जब दो सेम रेजिस्टेंस हो तो उनका जो रिजल्टेंट रेजिस्टेंस है वो हाफ हो जाता है, तो थर्टी का आधा कितना हुआ, पंद्रह, तो यानी इस पूरे को इसका पंद्रह आ गया और इसका कितना है थर्टी फाइव। अब थर्टी फाइव और फिफ्टीन आपस में क्या है, फिर से सीरीज़ में, तो इन दोनों का जोड़ के कितना आ गया? फिफ्टी। तो वी बराबर आई आर, तो टोटल वी दे रखा है, आई आपको पता नहीं है, आर आपने निकाल लिया, तो आई कितना आ जाएगा यहाँ से? वन एम्पियर। आई आ गया। अब आपको इसके अक्रॉस क्या निकालना है? वी, क्योंकि चेंज हो जाएगा वी। तो जब करंट गया यहाँ से वन एम्पियर, तो ये हाफ हाफ चला गया, इसमें ज़ीरो पॉइंट फाइव एम्पियर, इसमें भी ज़ीरो पॉइंट फाइव एम्पियर गया। तो इसके अक्रॉस निकाल लीजिए आप, आई की वैल्यू पता है आपको, वी बराबर I R, आई की वैल्यू कितनी थी? ज़ीरो पॉइंट फाइव, रेजिस्टेंस कितना है इसका? पंद्रह, ये फाइव टू ज़ा, तो आप इसको करेंगे तो seven point five volt answer आ गया। एक क्वेश्चन हमारा ऊपर रहता है, उससे पहले कर लेते हैं दिस क्वेश्चन. ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये वाला भी, इससे प्रैक्टिस करके जाएगा क्योंकि टाइम कम लगेगा फिर। देखिए इसमें क्या बोला है, कन्वेक्स लेंस है, produces double size real image, real ध्यान रखना, रियल इमेज बन रही है, डबल दुगनी, मैग्नीफिकेशन आपको कितना दे रखा है? टू, माइनस टू, क्योंकि रियल है। Object is place at a distance of U दे रखा है आपको माइनस एटीन सेंटीमीटर। कहाँ ऑब्जेक्ट को रखें कि तीन गुना बड़ी इमेज मिले, ये क्वेश्चन है हमारे पास। देखो कितना बढ़िया क्वेश्चन है ये। तो करें इसको शुरू, ध्यान से देखिएगा किस तरीके से अप्रोच करेंगे। मैग्नीफिकेशन, लेंस की बात हो रही थी ना वहाँ पे, तो मैग्नीफिकेशन क्या होता है लेंस में, M equals to V by U. Magnification two दे रखा था और वी कितना था? माइनस एटीन, तो यहाँ से आपके पास वी आ गया होगा कितना, thirty six centimetre, thirty six आ गया। आप एक काम कीजिए, पहले फोकल लेंथ निकाल लीजिए, ठीक है। तो हम फोकल लेंथ निकालेंगे, वन बाई एफ कितना होता है लेंस में, माइनस वन बाई वी. तो आप निकालिए यहाँ से focal length, one by thirty six minus one by minus eighteen, तो एलसीएम ले लीजिए यहाँ से, एलसीएम कितना आएगा? थर्टी सिक्स, तो वन प्लस यहाँ से ये कितना आएगा? टू पे, तो one by F equals to क्या हो गया? थ्री बाई थर्टी सिक्स, ये कटेगा ट्वेल्व पे, तो एफ आ गया यहाँ से आपके पास ट्वेल्व सेंटीमीटर, एफ आ गया। अब आपको मैग्नीफिकेशन तीन गुना चाहिए, तो मैग्नीफिकेशन बराबर वी बाई यू, आपको कितनी मैग्नीफिकेशन चाहिए? तीन, ठीक है। तो आपके पास एक रिलेशन आ गया वी और यू में, तो वी बराबर क्या आ गया? Minus three times of U. चलिए अब आपको क्या निकालना है इसमें से, यू निकालना है। तो अभी वी भी नहीं पता, यू भी नहीं पता, फोकल लेंथ तो पता है ना, तो वन बाई एफ, यहाँ पे बस थोड़ी सी ये गड़बड़ है कि दो बार वही सेम फॉर्मूला लग रहा है, तो one by twelve focal length convex की प्लस में ही आती है। तो यहाँ पे आप इसको सॉल्व कीजिए, वी कितना है? Minus three times of U, फिर माइनस वन अपॉन में यू, आप इसका एलसीएम लीजिएगा, कितना आएगा? थ्री टाइम्स ऑफ यू ही एलसीएम आएगा इसका, तो यहाँ पे क्या आएगा? माइनस वन और साथ में इसे यू कैंसिल माइनस थ्री, तो ऊपर हो गया माइनस फोर, तो आपके पास one by twelve equals to क्या आ गया? माइनस फोर अपॉन में थ्री टाइम्स ऑफ यू।
तो यू बराबर क्या हो गया, फोर बाई थ्री इंटू में ट्वेल्व। ध्यान रखना ये वाला फोर है और ये यू है, तो थ्री फोर ज़ा फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, माइनस में आएगा आंसर, ठीक है, क्योंकि ये माइनस में है। तो ये थे आपके कुछ क्वेश्चंस Physics के, आप इनके प्रैक्टिस कीजिए एंड इनको एक कॉपी में लिखिएगा ताकि आपको और ज़्यादा क्लैरिटी हो, एग्जाम टाइम पे आपको पता हो कि कौन से फार्मूलाज इंपॉर्टेंट है। जैसे आप नोटिस कर रहे होंगे बार बार ऑप्टिक्स के बहुत ही क्वेश्चन आ रहे हैं, डेंसिटी वाले यानी बाइंड फोर्स वाले चैप्टर में से बहुत सारे ही क्वेश्चन आ रहे हैं जिसमें रिलेटिव डेंसिटी एंड ऑल है, तो इनकी तैयारी हमें ज़्यादा अच्छे से करनी है। Okay, thank you so much.